सीखने वालों को मेरा प्रणाम तो गाई स्वागत है आपका अपने खुद के यूट्यूब चैनल में तो आज किस वीडियो में हम उस जगा के बारे में जानेंगे जहां पर एक सितारे का जन्म होता है लेकिन उस से पहले हम ये जान लेते हैं कि एक सितारा होता क्या है सितारा एक astronomical object है जो लगातार हमें हमारी night sky में चमकता हुआ दिखाई देता है इसके core में हो रही nuclear fusion reaction इसके चमकने का राज है अगर ये reaction होना बंद हो जाए तो इसका चमकना भी कम हो जाएगा इसके कोर में लगातार हाइडरोजन गैस हीलियम गैस में कनवर्ट हो रही होती है और जब ये कनवर्जन हो रहा होता है तो ये बहुत ही जादा मात्रा में हीट और लाइट अनर्जी को प्रोड्यूस करता है और यही वज़ा है कि यह हमें हमारी नाइट स्काई में एक चमकता हुआ अबजेक्ट दिखाई देता है तो चलिए अभी हम उस जगा के बारे में जान लेते हैं जहां पर इन सितारों का जन्म होता है एस्ट्रोनामी में इस जगा को हम नेबूला कहते हैं नेबूला एक लेटिन शब्द है जिसका अर्थ दूंद या फिर क्लाउड होता है और असल में भी यह नेबूला इंटरस्टालर गैस और इंटरस्टालर डस्ट के क्लाउड से ही बने हुए होते हैं ये नेबियुलाज हमारे सोलर सिस्टम से बाहर गलैक्सिस के बीच का स्पेस जिसे हम इंटरस्टालर स्पेस भी कहते हैं वहां पर पाये जाते हैं सदियों पहले हमारे पूर वल जी यह माना करते थे कि यह इंटरस्टेलर स्पेस एकदम खाली हैं यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा प्रंथू आज हमें यह पता है कि यह इन्रस्टेलर स्पेस खाली नहीं बलकि यहाँ पर इंटरस्टलर GAS Dust Particles और Radiation Particles बड़े बड़े हैं इन GAS और Dust Particles में 99% सिर्फ GASES ही प्रेजंट है 99% की GASES में 75% की GAS का मार्स Hydrogen GAS कवर करता है और बाकी की 25% की GAS का मार्स Helium GAS कवर करता है अब यह आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये नेबूलास बनते कैसे हैं और ये इंटरस्टैलर स्पेस में कहां से आते हैं तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि इंटरस्टैलर स्पेस में बहुती जादा मातरा में गास और डस्ट पार्टिकल्स पाये जाते हैं अब इन गैस और डश्ट पार्टिकल्स पर ग्राविटेशनल फोर्स लगती है ग्राविटेशनल फोर्स एक अट्रैक्टिव फोर्स है जो हर एक बौड़ी दूसरी बौड़ी के ऊपर लगाती है ताकि वैँ उसे अपनी और खीच सके हमारा सूरज भी हमारे ऊपर एक फोर् ग्राविटेशनल फोर्स की वज़ा से पास पास आने लगते हैं यह सारी गैस डस्ट और रेडियेशन पार्टिकल्स मुच्वल ग्राविटेशनल फोर्स आफ अट्रेक्शन की वज़ा से पास पास आने लगते हैं और यह एक खुबसूरत ऑब्जेक्ट को जन्म देते हैं ज जब हमारी पडोसी गलेक्सी यंड्रोमेडा गलेक्सी को औरस की यगाohad कहा जाता था और बाकि वी कुछ गलेक्षी को स्क्राइड गलेक्सी वहीं बल्कि स्पाइरल नाभी यौला जाता था Windows फ़े अपनी बैडमी ने अपनी किताब आल्मा गैस्त में नेयुला शब्त का सबसे पहले पรयों किया था और इन्होंने यह भी ऐविग्य आज्सटरадцता कि अपनी किताब फिग्सесь स्टार्स में ऐड्रोमेडया गलक्सी और नेयुला कहा था उन्होंने कें स्टार कलस्टर्स को भी नेबियूला स्टार का नाम दिया था 4 जिलाई 1054 में एक सूपर नोवा के धमाकी की वज़ा से क्रैब नेबियूला का जन्म हुआ था ये नेबियूला इतना बड़ा था कि ये हमें हमारी दर्ती से दिखाई दे रहा था इस नेबियूला को जैपनीज और चाइनीज आस्टरोनामर्स ने अबजर्व किया था 1610 में निकोलस क्लाउड ने ओरियाउन नेबियूला की खोज की लेकिन इसकी डिटेल स्टडी 49 एर्स के बाद क्रिस्चिन हुजियन्स के दवारा की गई थी फिर इसके बाद बहुत से साइंटिस्ट आए बहुत से एस्टरोनामर्स आए और उन्होंने बहुत सारे नेबियूलास की खोज की ये नेबियूलास बहुत ही ज़ादा मातरा में हमें मिलने लगे हम इंसानों के लिए ये मुश्किल हो रहा था कि इन नेबूलास की किस प्रकार से आसानी से स्टडी की जाए तो इसी वज़ा से हमने इन नेबूलास को चार अलग-अलग हिस्सों में डिवाइड कर दिया और उन सभी पार्ट के नाम अप अपनी स्क्रीम पर देख रहे हैं सबसे प्रड़र टाइप में आती है gefज मैं पडिकर नेबूलास के बिदीखात की इसे फिष्चेन नेबूलास के आगे दो रेडियेट करता है और यही वज़ा है कि यह चमकता हुआ दिखाई देता है फिर दूसरी टाइप आती है diffused nebula की reflection diffused nebula reflection diffused nebula किसी भी प्रकार की light को रेडियेट नहीं करते हैं परंतों यह अपने आसपास के सितारों से आ रही light को रेडियेट करते हैं और यह भी चमकते हुए दिखाई देते हैं फिर दूसरी टाइप आती है dark nebula dark nebula ना तो किसी प्रकार की light को reflect करते हैं और ना ही किसी प्रकार की light को radiate करते हैं इस nebula में करीब सो से ज़्यादा organic और inorganic materials present होते हैं और सब्सक्राइब नेबियूला वी एक डार्क नेबियूला की ही एक एक इक्जेंपल है इन डार्क नेबियूला में इंफरा रेड रेज पाई जाती हैं फिर तीसरी टाइप आती है प्लैनेटरी नेबियूला जब कोई कम मास्का स्टार अपनी जिंदी की की अंतिम चलंड पर होता है तब एक रेड जैंट में बदल जाता है रेड जैंट में बदलने के बाद वह अपनी बाहर वाली लेयर्स को दिरे दिरे खोड़ने लगता है उसकी बाहर वाले फोती और सबसे ऐ्क आखरी टाइप odpow आती है सूपर्णोवा रेमनेंट नेविवला एक बड़े चुमवा विस पार्टी वजासे बनते हैं उपना भी एक सूपरौनोवा रेमनेंट नेवुला में खह opin Geral को चाहरी चीज़ों का जन्म किस प्रकार से होता है अब इन नेबूलास में किसी एक पॉइंट पर ग्राविटेशनल फोर्स आफ अट्रेक्शन की वज़ा से यह गैस और डस्ट पार्टिकल्स जुड़ने लगती हैं और जुड़ने के वज़ा से वहां पर प्रेशर बहुत ही जादा बढ़ जात है हमारी कलेक्सी का सबसे बड़े स्टार फॉर्मिंग रीजिन में आने वाला नेबूला ओमेगा नेबूला है यह पांच हजार से 6,000 लाइट इयर चोड़ा है सबी नेबूलास करीब कई सो लाइट यज़ चोड़े होते हैं परन्तू इनकी डैंसिटी बहुत ही कम होती है वैसे तो इन नेबूला की डेंसिटी एक प्रफेक्ट वैक्यूम होती है परनतु हमारी दर्ती पर क्रियेट किये किसी भी प्रकार के वैक्यूम से इनकी डेंसिटी कम होती है और यान नेबियूला हमारी गलेक्सी का सबसे जाला चमकीला नेबियूला है ये नेबियूला हमारी दर्ती से आसानी से देखा जा सकता है यूनिवर्स में इंटरस्टालियर स्पेस में बहुत चारी गैस और डस पार्टिकल्स पाई जाती है बस यूनिवर्स को इस चीज़ का इंतजार रहता है कि कब ये गैस और डश पार्टिकल्स जुड़ जाएं और एक डैबिूला को जन दे दें अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और शेयर करना चाहते हैं तो शेयर भी कर दीजेगा तो मिलते हैं हम हमारी अगली वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और नए ने चीज़े सीखते रहिए